हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एट टेंथ क्लास का जो एट चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, उसके बारे में बेसिक चीज़ें बताऊंगी कि हम जो है वैल्यूज़ कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम जो है एक राइट एंगल ड्रॉ करेंगे like this. This is the side hypotenuse, this is the side base and this is the perpendicular and this is the angle theta. Now I tell you about the formula. Simple सा है, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोले। तो इसमें जो है आप कैसे करोगे, जो हमारा पहला है P, P is for perpendicular, B is for base, H is for hypotenuse. तो अगर हमने यहाँ से साइन की वैल्यू निकालनी है, sine theta this is is equal to P upon H. Next है साइन के बाद हमारा होता है कोसाइन, जिसको हम शॉर्टकट में लिखते हैं cos theta. Cos cos theta is equal to second value B upon H. Sine cosine next होता है टेंजेंट, टी ए एन हम शॉर्ट शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं इसको, tan theta this is is equal to P upon B. Sine को कोसाइन टेंजेंट कोसिकेंट कोसेक जिसको बोलते हैं cosec, this is is equal to इसका रिवर्स हो जाएगा वन अपॉन साइन थीटा, और ये जो है साइन थीटा का क्या होता है पी अपॉन एच, और इसको हम लिखते हैं एच अपॉन पी, और वैसे ही इस तरीके से देखो H upon P reverse. Similarly cosecant के बाद सीकेंट थीटा सेक जिसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, this is equal to one upon cos theta. Cos की वैल्यू कितनी है बी अपॉन एच, और ये हो जाएगा एच अपॉन बी। इस तरीके से भी हम इसको देखते हैं। नेक्स्ट है sine cos tangent cosecant secant cot theta, cotangent जिसको बोलते हैं, this is is equal to one upon tangent, और ये होता है one upon sine upon cos, और ये हो जाता है cos theta upon sine theta. ये थोड़ा डीपली चला गया, ये जब आप करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगी ये चीज़। तो मेन जो मैं अभी आपको बता रही हूँ, को cotangent theta cot theta is equal to one upon tangent theta, और ये भी रिवर्स हो जाएगा यहाँ से B upon P, base upon perpendicular. तो हमने ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्री वैल्यूज निकालनी है। Sine theta is equal to P upon H, Pandit Badri Prasad Hari Hari बोले वाले फॉर्मूले से P upon H sine theta, cos theta है B upon H, tangent theta है पी अपॉन बी, और कोसेक कोसिकेंट थीटा है एच अपॉन पी, सीकेंट जो है वो है एच अपॉन बी, और कोटेंजेंट थीटा है बी अपॉन पी। तो ये हमारी सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ हैं, इन्हीं के ऊपर सारी ट्रिग्नोमेट्री बेस्ड होती है। तो मेन आपको ये जो है राइट एंगल ट्रायंगल से वैल्यूज़ इसकी लर्न करनी है। और फिर ये हमारा फॉर्मूला है पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोले, तो इससे आप ये सिक्स जो हैं वैल्यूज़ निकाल सकते हैं। तो आपकी बुक में देखो टेंथ क्लास की जो बुक है उसमें भी ऐसे ही दिया हुआ है। तो इसमें थोड़ा सा आपको ये साइड जैसे बेस को लिखा हुआ है side opposite to angle C, hypotenuse clear है, साइड एडजेसेंट टू एंगल, थोड़ा सा स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उस चीज़ को इजी करने के लिए मैंने आपको जो है ये पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोले वाले फॉर्मूले से सिंपल ट्रिग्नोमेट्री वैल्यूज़ जो है निकालने के लिए बताए हैं। तो आप आई होप इस तरीके से आप इसको ईजिली कर सकते हो। Okay, thank you students.